नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S Exam Prep IAS Hindi के इस यूट्यूब चैनल पर। आज के दैनिक क्विज में देखेंगे कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो लेक्चर को शुरू करने से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सूचना, जैसा कि आपको हमेशा बताया जा रहा है कि गूगल फॉर्म इस वीडियो के पिन कमेंट में दिया हुआ है, तो वहां जाके उस फॉर्म को भरिए। आपके मन में जो भी प्रश्न है यूपीएससी संबंधित वो आप पूछ सकते हैं। आपको BYJU'S Exam Prep IAS Hindi की तरफ से कॉल आएगी, वो वन टू वन सेशन होगा, आप उसमें आराम से अपना कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न आता है, हाल ही में खबरों में रहा ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? प्रीलिम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। आपके सामने ये ऑप्शंस हैं, मलक्का स्ट्रेट यानी कि जल डमरू मध्य, लाल सागर, भूमध्य सागर, काला सागर। वीडियो को पॉज करके इसको करने का प्रयास करिए। अब देखिए ये न्यूज है, यहां पर क्या हुआ, आप देखोगे कि जिस तरीके से नेवल शिप इंडिया की तरफ आ रही थी उस पर ड्रोन अटैक हुआ। हालांकि यहां पर ये जो रूट है जिसको बोल रहे हैं रेड सी वाला रूट, रेड सी वाला रूट और बाब एल मंदेब की जो जल संधि है उस रूट से आने वाली जो शिप्स हैं उसमें आप देखोगे यहां पर जो हाउती अटैकर्स हैं, जो रेबल्स हैं, उन्होंने कई बार जो मर्चेंट शिप होती हैं उसमें अटैक किया। तो यूएसए ने जो हमारी कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेज है, सीएमएफ जिसको बोलते हैं, उसके अंडर में जो टास्क फोर्स काम करती है, ध्यान से सुनिएगा, उसका नाम है 153। तो इस टास्क फोर्स को लीड करते हुए यूएसए ने क्या करा है कि अब इन अटैकर्स को वो लोग डिफेंड करेंगे अपनी शिप्स को इन अटैकर्स के अगेंस्ट में। तो उसके अगेंस्ट में ये ऑपरेशन चलाया गया। तो आप जहां देख पाओगे Houthi against merchant vessels in the Red Sea. तो ये इंपॉर्टेंट है ऑपरेशन है, इसको ध्यान रखिएगा। तो अगर बेस्ट ऑप्शन को देखोगे तो वो हो जाएगा लाल सागर यानी कि Red Sea. Question number second देखते हैं, स्क्वायर किलोमीटर एरे वेधशाला के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन से कथन सही है। एस के ए ओ रेडियो खगोल विज्ञान को समर्पित एक नया अंतर सरकारी संगठन है और इसका मुख्यालय फ्रांस में है। एक बार चालू होने के बाद एस के तलनी आवृत्ति रेंज में काम करने वाले सबसे उन्नत मौजूदा रेडियो दूरबीनों की तुलना में 5 से 60 गुना अधिक शक्तिशाली होगा। स्क्वायर किलोमीटर एरे कोई एक बड़ा टेलीस्कोप नहीं है, बल्कि एक इकाई के रूप में काम करने वाले हजारों एंटीना का एक संग्रह है। इस पे हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके हैं, तो वीडियो को पॉज करके इसको लगाने का प्रयास करिए। अब देखिए इंडिया यहां पर डिसाइड कर चुका है कि वो एस के ए प्रोजेक्ट को यहां पर ज्वाइन करेगा। एस के ए प्रोजेक्ट के बारे में पहले मैं आपको बता चुका हूं कि ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका इन लोगों ने मिलकर इसको स्टार्ट किया था। बेसिकली इसमें रेडियो टेलीस्कोप का यूज किया जाएगा। तो रेडियो टेलीस्कोप की खास बात यह है कि ये जो कॉस्मिक डस्ट होती है, ब्रह्मांड की धूल होती है, इसका भी पता लगाने या इसके पार देखने की जो क्षमता होती है वो, जिससे कि हमें पता लग सके कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में या फिर ब्रह्मांड के विकास के बारे में। तो यहां पर एक बहुत ही ज्यादा जिसको बोलते हैं कि बड़ा प्रोजेक्ट है एसकेओ। अगर इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो वो आपको यूके में देखने को मिलेगा। टोटल 10 देश यहां पर आपको देखने को मिलेंगे जो इसको ज्वाइन कर लिया है। तो अगर इसको देखते हैं तो पहला वाला कथन यहां पर गलत हो जाएगा क्योंकि इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, फ्रांस में है। नीचे के दोनों कथन सही हैं तो हमारा बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा दो। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन से कथन सही हैं। 1850 के बाद 2023 सबसे गर्म वर्ष था। ध्यान दीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जिसने 2018 के पिछले रिकॉर्ड को तोड़ दिया। 2023 में रिकॉर्ड पर पहली बार यह दर्ज हुआ है कि एक वर्ष के भीतर 1850 से 1900 तक पूर्व औद्योगिक स्तर में एक डिग्री सेल्सियस अधिक हो गया है। 2023 में जो ग्रीन हाउस गैस का कॉन्सेंट्रेशन, उसकी सांद्रता है, वो हमारे वायुमंडल में अब तक मैक्सिमम लेवल तक पहुंच गई है। इसको लगाने का प्रयास करिए। अब यहां पर आप देखोगे इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल है, तो यहां पर इस आर्टिकल के अंतर्गत यह बताया गया कि 2023 जो है वो वार्मेस्ट ईयर रहा है 1850 से, बट इसके पहले हमने रिकॉर्ड किसका तोड़ा है, 2016 का। अब ये रिकॉर्ड तोड़ना कोई अपने आप में कीर्तिमान स्थापित करना नहीं है, बल्कि एक चिंताजनक बात है। उसी के अलावा यहां पर आप देखोगे मेन जो कॉन्सेंट्रेशन होता है ग्रीन हाउस गैसेस का, इसी की वजह से जो हमारा हीट होती है उसको सोखा जाता है, हीट ट्रैप होता है, जो पृथ्वी से पार्थिव विकिरण वापस जाता है। अगर वो अंतरिक्ष में वापस नहीं जा पाएगा तो ये हमारे पृथ्वी के वायुमंडल को गर्म करेगा, जिसके फलस्वरूप पृथ्वी का तापमान भी गर्म होगा। और उस विकिरण को सोखने का काम कौन कर रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस। तो यहां पर सबसे अधिक ग्रीन हाउस गैसेस का सांद्रण यहां पर देखने को मिला है। तो अगर यहां पर आप देखोगे तो यहां पर 2018 नहीं 2016 होना चाहिए, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। दूसरा और तीसरा दोनों स्टेटमेंट सही है, तो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा बी। चौथा प्रश्न देखते हैं, समाचारों में रहा अंतरराष्ट्रीय पर्पल उत्सव निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीआईबी का आर्टिकल है, आप देख पाओगे गोवा में अंतरराष्ट्रीय पर्पल उत्सव का जो आयोजन है वो किया जा रहा है। बेसिकली ये उत्सव किसके लिए होता है, ये दिव्यांगजनों के लिए होता है। यहां पर संगीत, नृत्य, मनोरंजन, इसके माध्यम से जो दिव्यांगजन है वो अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करते हैं, तो एक बहुत अच्छी चीज है। कौन आयोजित कराता है तो आपको यह पता होना चाहिए, दिव्यांगजन आयुक्त कार्यालय जो गोवा के अंदर है। इसके अलावा भारत सरकार का जो मंत्रालय है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, ये दोनों ही विभाग यहां पर आके इस इवेंट को होस्ट करते हैं। तो ये एक सोशल जस्टिस की बात करें या समाज में दिव्यांगजनों को मुख्य धारा में लाने की बात करें, उनको यहां पर अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करने की बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान रखिए। तो अगर इसमें आप देखोगे बेस्ट ऑप्शन हमारा हो जाएगा सी, विकलांग लोगों का सशक्तिकरण। अब देखिए 2023 में पॉलिटी का यह प्रश्न पूछा गया था, 2013 में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है। भारत में एक ही व्यक्ति को एक ही समय दो या दो से अधिक राज्यों में राज्यपाल नियुक्त नहीं किया जा सकता। भारत में राज्यों के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश राज्य के राज्यपाल द्वारा और ठीक वैसे ही सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश प्रेसिडेंट के द्वारा नियुक्त करे जाते हैं। भारत के संविधान में राज्यपाल को उसके पद से हटाने हेतु कोई भी प्रक्रिया अधिकथित नहीं है। विधायी व्यवस्था वाले संघ राज्य क्षेत्र में मुख्यमंत्री की नियुक्ति उपराज्यपाल द्वारा बहुमत समर्थन के आधार पर की जाती है। बहुत ही ज्यादा स्टैटिक और बेसिक प्रश्न है, इसको लगाने का प्रयास करिए, वीडियो को पॉज कर दीजिए। मैं आपको इसका उत्तर बताता हूं, इसका आंसर है सी। भारत के संविधान में राज्यपाल को उसके पद से हटाने हेतु कोई भी प्रक्रिया अधिकथित नहीं है। आज के तथ्य पर नजर डालते हैं। अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थान के बारे में बात हो रही है, यानी कि ये कौन सा आर्टिकल हुआ, आर्टिकल 31। यहां पर आप देखोगे 7 जजेस की बेंच बन चुकी है और वो अब हियरिंग करेगी किस केस को, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, तो इसका जो नेचर है वो एक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, अल्पसंख्यक संस्थान का दर्जा इसको मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए, इस पर निर्णय आएगा। तो आर्टिकल 31 की जब हम बात करते हैं तो यहां पर बात करते हैं अल्पसंख्यक किसके आधार पर, एक तो भाषा के आधार पर, दूसरा धर्म के आधार पर। इन अल्पसंख्यकों को यहां पर बात करें उनकी अपनी स्वयं का, यानी कि उनका अपना स्वयं का जो शिक्षण संस्थान होता है ना, उसको यहां पर ओपन करने की आजादी होती है। तो अब ये एएमयू के बारे में ऐसा प्रश्न क्यों उठ रहा है, ध्यान देना। सबसे पहले जो यहां पर केस आया था आप देख पाओगे 1967 में, केस का नाम देखिए अजीज बादशाह केस, ठीक है। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर बोल दिया था कि जो ये संस्थान है ना एएमयू, ये माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन के अंदर काउंट नहीं होगा, बिकॉज ना ही इसकी स्थापना माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन के अंदर हुई है, ना ही इसका जो प्रशासन है, एडमिनिस्ट्रेशन है, वो माइनॉरिटी के हिसाब से हुआ है। तो इसको एएमयू को माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन का दर्जा नहीं दिया गया। हालांकि बाद में चल के इसमें कई सारे और भी पिटीशन दायर हुई। तो पहला इंपॉर्टेंट केस आपको 1967 वाला याद रखना है। दूसरा 1981 की जब बात करते हैं तो यहां पर भी एक केस सामने आया था, मैं उस केस को आपको समझाता हूं। उस केस का नाम है अंजुमन ई रहमानिया, यहां पे लिख देता हूं अंजुमन रहमानिया केस, ठीक है। इसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि यहां पर ना जो जब 1981 की बात आई तो यहां पर यह साफ-साफ बोला गया कि अंजुमन ई रहमानिया केस में जो निर्णय आया है, ठीक है, अभी हम इस निर्णय को करेक्ट करेंगे। कौन से निर्णय की बात हो रही थी? बात हो रही थी जो 1967 का निर्णय था जिसमें यह करार दिया गया था कि भैया एएमयू जो है वो एक शैक्षणिक संस्थान नहीं है। तो 1981 में भी यही चीज बोली जा रही है कि अब हम इसको करेक्ट करेंगे, हम उस चीज को नहीं मान रहे हैं, अब इसमें थोड़ा सा हम और अध्ययन करेंगे। बट आगे चल के आप देखोगे 2006 की जब बात करते हैं तो 2006 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने साफ तौर पे बोल दिया था, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने साफ तौर पे यह बोल दिया था कि यहां पर जो 1967 में निर्णय दिया गया था वो एकदम सही था। तो यहां पर ना ही इनको माना जाएगा क्या कि ये माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है? इसके पहले एक घटना थी 2005 में। 2005 में एएमयू ने क्या करा था, जो अपने यहां पर आप देखोगे लिखा है कि जो अपने हाई कोर्सेज होते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज होते हैं, कुछ मेडिकल के कोर्सेज, उसमें मुस्लिम्स के लिए कुछ सीट रिजर्व कर दी थी एएमयू ने। तो इस चीज को भी यहां पर असंवैधानिक घोषित कर दिया गया 2006 के इलाहाबाद हाईकोर्ट के निर्णय में। तो अब यहां पर जाके सेवन जजेस की बेंच बैठी है। अब देखना यह कि ये क्या निर्णय लेते हैं कि फाइनली 1967 में जो बात कही गई थी वो, या 1981 में जो बात कही गई थी, हमें इस चीज को और करेक्ट करना है, क्या चीज पे रिजल्ट आता है। तो आज का the fact of the day आपको इतना समझने वाला था। आर्टिकल 31 भी आप समझ लेंगे। चलिए मैं आज आपसे एक प्रश्न पूछता हूं कि आज ही के टॉपिक में एक वर्ड आया था सीएमएफ, मैंने यूज करा था, बताइए कमेंट करके ये क्या है, ये कौन सी फोर्सेस की बात करते हैं और इनको लीड कौन करता है। तो आज के Daily Quiz में इतना ही रखते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको आज का Daily Quiz अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपसे मुलाकात करेंगे अगले डीक्यू में कुछ नए इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।